हेलो भाइयों, इस वीडियो के अंदर अपन यहाँ पर बात करेंगे जो आज के दिन ECS T10 CYPRUS का पहला मुकाबला होगा जो खेला जाएगा एमडॉक्स और रॉयल्स के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा जिससे आपको ग्रैंड लीग्स की टीम बनाने में बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है ना आपको लास्ट तक वॉच करना है। बात कर लेते हैं यहाँ पर मुकाबले के बारे में। तो ये जो मुकाबला है, देखो पहला जो मैच है, दो मैच होने वाला है, सैंतीस और अड़तीस। पहला जो मुकाबला है बारह बज के पंद्रह मिनट पे स्टार्ट होगा। मैच जो है वो सेम ग्राउंड पर ही खेले जाएंगे, तो वेन्यू में यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं होने वाले हैं, ये चीज आप ध्यान में रख के चलिएगा। तो देखो सबसे पहले भाइयों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए और अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है ना, तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल टीम और फाइनल अपडेट सारी की सारी आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेंगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहां पर जो पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। बात करें यहाँ पर मुकाबले की, तो देखो सबसे पहले अपन देखेंगे यहाँ पर पिच रिपोर्ट। तो देखो पिच रिपोर्ट में यहाँ पर कोई ज्यादा चेंजेस होता नहीं है, आपको पता है आर्टिफिशियल विकेट होती है मैट वाली, तो उसमें कोई ज्यादा चेंजेस होते नहीं है। छत्तीस मुकाबले यहाँ पर हुए हैं, सत्रह जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, उन्नीस में चेज हुआ है। तो मतलब यहाँ पर कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, चाहे टीम टॉस जीतकर पहले बैटिंग करे या फिर बाद में बैटिंग करे, उस चीज से कोई ज्यादा फर्क यहाँ पर नहीं पड़ने वाला है। आर्टिफिशियल विकेट है तो पिच की कंडीशन में भी आपको कोई चेंजेस यहाँ पर देखने को नहीं मिलने वाले हैं, सेम विकेट रहता है तो उसमें कोई ज्यादा चेंजेस होता नहीं है। एमडॉक्स की टीम के पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं कि लास्ट मैच में इनकी टीम का क्या बैटिंग ऑर्डर था और क्या इनका प्लेइंग इलेवन था। तो देखो इनकी तरफ से ओपन किया था प्रताश देओल और उनके साथ में आए थे चेतन शाह, वन डाउन यहाँ पर आए थे गौरव शाहगवन, फिर आए थे यहाँ से विमल खंडूरी, उनके बाद में यहाँ पर आए थे विनोद सावंत नंबर पांच पे, हितेश तलानी, पंकज परवेश, यहाँ से केतन दाने, यहाँ से हरीश ककिता है, उनके बाद में राहुल शुक्ला और उनके बाद में सागर सनप नंबर ग्यारह पर आए थे। तो ये इनकी प्लेइंग इलेवन थी लास्ट मैच में विद बैटिंग ऑर्डर, ये चीज आप ध्यान में रखना। अब इनके इसी प्लेइंग इलेवन के साथ में विद बैटिंग ऑर्डर अपन यहाँ पर स्टैट्स देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर के क्या स्टैट्स थे, जिससे आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी कि भाई कौन सा प्लेयर कहां पर बैटिंग कर रहा था और क्या उसके स्टैट्स थे। तो प्रताश देओल देख सकते हो आप, ओपनिंग करता है और साथ के साथ में विकेट कीपिंग भी करता है, तो आपको बैटिंग के अलावा ना ये विकेट कीपिंग के भी पॉइंट देता है, ये चीज आप ध्यान में रखना। पांच रन है, बारह रन है, चौबीस है, चौवन है, पिचहत्तर है, पैंतीस है। लास्ट के जो तीनों मैचेस के बहुत शानदार रहे हैं और प्रताश देओल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक यहाँ पर रहने वाला है। चेतन शाह की अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो देखो चौंतीस है, तीन है, सत्रह है, चालीस है, दो है, एक है। तो हर मैच में चलने वाला प्लेयर नहीं है चेतन शाह, मतलब कुछ मैच में बढ़िया हिटिंग करता है और कुछ मैच में बहुत सस्ते में आउट हो जाता है, मतलब उतना कंसिस्टेंट प्लेयर आप इसको नहीं मानोगे। गौरव सागवन है, अब इसके साथ क्या होता है ना, वैसे तो बहुत अच्छा ऑलराउंडर है गौरव सागवान, पर इसके क्या है ना ओवर कट जाते हैं बहुत से मैच में। अगर आप देखोगे तो लास्ट के छह मैच में इसने ओवर डाले टोटल सात, जिसमें इसके नाम अगर आप विकेट देखो चार विकेट्स हैं और बल्ले से यहाँ पर चार, अट्ठाईस, पच्चीस, ज़ीरो है। तो मतलब प्लेयर ओवरऑल अगर आप बोलोगे तो बहुत अच्छा ये प्लेयर है, रख सकते हो आप टीम में। विमल कंदूरी, इसके ओवर भी बहुत कम कटते हैं। लास्ट के छह मैच में अगर आप देखोगे ग्यारह ओवर टोटल इसने डाले हैं, जिसमें इसके नाम पाँच विकेट्स हैं और बल्ले से अगर आप देखोगे चौवालीस, पंद्रह, चार, एक, तेईस, सात, बहुत अच्छा रिकॉर्ड है विमल कंदूरी का, बिल्कुल आप इसको टीम में ट्राई करके चल सकते हो। विनोद सावंत की अगर मैं बात करूं, नंबर पांच पर आपको बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। लास्ट के छह मैच में अगर आप देखोगे तो बॉलिंग इन्होंने हर मैच में करवाई है, बस हुआ क्या है कि कुछ मैच में इनको एक ओवर मिला है, कुछ में दो ओवर मिले हैं। लास्ट के छह मैच में अगर आप देखो इनके नाम टोटल चार विकेट्स हैं और बल्ले से यहाँ पर दस, बयालीस, ग्यारह, सत्रह और उनतालीस है। इनका भी जो रिकॉर्ड है बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। हितेश तलानी है जिन्होंने इनकी तरफ से सबसे अच्छी बॉलिंग करवाई है, मान के चलो आप लास्ट के छह मैच में टोटल दस विकेट इनके नाम है, तो इनको तो आप बिल्कुल टीम से ड्रॉप करना नहीं चाहोगे क्योंकि जिस हिसाब के फॉर्म में बिल्कुल आपकी टीम में होने चाहिए। बाकी नंबर सात पर यहाँ पर आएंगे पंकज परवेश। पंकज परवेश की अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो देखो सिर्फ बैटिंग से परफॉर्मेंस है, बॉलिंग इसको बिल्कुल भी नहीं मिली है। आप देखो दो पारी है चौदह और पंद्रह की, उसके अलावा कुछ खास इसने किया नहीं है। केतन दाने का भी आप रिकॉर्ड देख सकते हो, zero, no batting, no batting, no batting, तो इनको भी अभी के लिए आप छोड़ के चलना, उतने सेफ प्लेयर मेरे हिसाब से नहीं है। हरीश की बात करूं मैं यहाँ पे तो एक मैच जो खेला है उसमें एक ओवर डाला था, विकेट लेस से रहा था। ओवरऑल अगर आप देखोगे छह टी टेन में तीन विकेट है, लेकिन देखो ज्यादा इनको ना बॉलिंग मिल नहीं रही, तो अभी के लिए आप इनको छोड़ के चलो। राहुल शुक्ला, इनका भी रिकॉर्ड बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और सागर सनप के नाम भी अगर आप देखोगे तीन मैच में दो ओवर डाल के एक विकेट है, तो इनको भी अगर आप रख रहे हो तो ग्रैंड लीग की रिस्की टीम में रख सकते हो। बाकी उतने सेफ प्लेयर मेरे हिसाब से ये नहीं रहने वाले, ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। बाकी इनके जो बेंच पर प्लेयर है उनके स्टैट्स और स्टार्टिंग डेथ ओवर कौन डालेगा वो अब यहाँ पर अपन देख लेते हैं। तो देखो स्टार्टिंग ओवर यहाँ से डाले थे लास्ट मैच में हितेश तलानी और हरीश आया था स्टार्टिंग में, और डेथ में ओवर डाले थे सागर सनप, विनोद सावंत और विमल कंदूरी ने। बाकी ये बेंच पर प्लेयर है, इनके अलावा और भी प्लेयर बेंच पर है, उनके भी स्टेट्स आपको पता होना जरूरी है। बाकी ये भी प्लेयर बेंच पर है, इनका भी आप स्क्रीनशॉट यहाँ पर ले सकते हो, जिससे आपको कोई भी अगर खेलेगा तो दिक्कत नहीं होगी। अब बात करेंगे अपन यहाँ पर रॉयल्स की टीम विद इनका जो प्लेइंग इलेवन है विद बैटिंग ऑर्डर वो अपन यहाँ पर देख लेते हैं। तो इनकी तरफ से यहाँ पर ओपन करते हैं सतीश कुमार, उमर शाह, दोनों ओपनिंग करते हैं ज्यादातर मैच में। फिर आएंगे करण सिंह, फिर आएंगे यहाँ से रवि कुमार। रवि कुमार जो है अभी थोड़ी कम बॉलिंग करवा रहे हैं। फिर लवप्रीत है, फिर सरप्रीत है, उनके बाद में राहुल बहल, फिर हर्षेर उल्ला, हरजीत सिंह, जियाउद्दीन और उनके बाद में मोहम्मद हमजा। ये इनकी प्लेइंग इलेवन थी लास्ट मैच में विद बैटिंग ऑर्डर, जो कि मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। अब इनके प्लेयर के जो लास्ट मैच में बैटिंग ऑर्डर था और क्या प्लेइंग इलेवन था, उसी के साथ इनके स्टैट्स भी यहाँ पर देख लेते हैं, जिससे अपन को एक एक चीज यहाँ पर क्लियर हो जाएगी। तो देखो ओपन कौन कर रहा है, सतीश कुमार, उनके साथ में आ रहे हैं उमर शाह। सतीश कुमार देखो ये हर मैच में बॉलिंग नहीं करवा रहा, आप देखो तीन मैच में इसने बॉलिंग करवाई है, तीन मैच में इसने बिल्कुल बॉलिंग नहीं करवाई। अब आप देखोगे तो बल्ले से जीरो, तेरह, चौबीस, चौबीस और छत्तीस है, और अगर बॉलिंग अगर आप देखो तो पांच ओवर डाल के ना इनके नाम एक विकेट है। तो टीम में रखने लायक प्लेयर तो है अगर ओपनिंग करता है तो ये उमर शाह। अब आप यहाँ देखो पहले मैच में बॉलिंग नहीं करवाई, सात रन, उसके बाद में अगले तीन मैच में इसके नाम थे दो विकेट, और बल्ले से भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर पैंतालीस, तीस, तीस, लेकिन लास्ट के दो मैच में क्या हुआ है ना, इसको बॉलिंग बिल्कुल नहीं मिली है और बैटिंग से भी परफॉर्मेंस डाउन गया है। लेकिन उमर शाह ऐसा प्लेयर नहीं है जिसको आप ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि हो सकता है कि अगले ही मैच में दो ओवर भी डाल जाए और साथ के साथ बैटिंग से भी अच्छा कर जाए, क्योंकि ओपनिंग तो कर ही रहा है ना लगातार। तो आप इनको टीम में बिल्कुल रखना मेरे हिसाब से। करण सिंह है, इनकी अगर मैं बात करूं तो लास्ट के जो छह मैचेस हैं वहां पर इनके नाम अगर आप देखोगे तो आठ ओवर इन्होंने टोटल डाले हैं, जिसमें इनके नाम अगर आप देखोगे चार विकेट है और बल्ले से एक, दस, ग्यारह, सत्ताईस, तेरह, पंद्रह है। ये भी मतलब बैटिंग और बॉलिंग दोनों चीजें करते हैं तो किसी ना किसी चीज से आपको पॉइंट ज्यादातर दे जाते हैं। रवि कुमार देखो पहले दो मैच इनके बहुत अच्छे रहे थे, उसके बाद में अगले तीन मैच में ना इनको एक भी ओवर नहीं मिला, लेकिन लास्ट मैच में फिर से एक ओवर मिला और एक विकेट था। तो रवि कुमार अगर बॉलिंग करवा जाते हैं तो फिर बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। बल्ले से भी यहाँ पर पांच, चौबीस, उन्नीस, दस, नौ बैटिंग छह है और विकेट भी इनके नाम पांच है। तो रवि कुमार भी ऐसा प्लेयर है जिसको जब भी मौका मिलता है कंट्रीब्यूशन करके देता है। लवप्रीत की बात करूं, दो मैच खेला है, तीन ओवर डाले, विकेट दो है और बल्ले से अगर आप देखोगे उनतीस नो डाउट और दस है, काफी अच्छा रिकॉर्ड है। सरप्रीत सिंह है, इसके नाम अगर आप देखो लास्ट के छह मैच में तीन ओवर डाले, विकेट इसके नाम कोई भी नहीं है और बल्ले से अगर आप देखोगे बारह, आठ, जीरो, एक, सोलह और चौबीस है। तो मतलब बैटिंग से थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन है, लेकिन दिक्कत क्या है कि ये बैटिंग कर रहा है बहुत नीचे, और दूसरी बात क्या है कि ये बॉलिंग का भी इसका फिक्स नहीं है, मतलब कभी-कभी एक ओवर डालता है, कभी तो बिल्कुल भी बॉलिंग नहीं करवाता। तो मेरे हिसाब से उतना इंपॉर्टेंस मैं अभी के लिए इनको नहीं देने वाला हूँ। बाकी जो प्लेयर है इनके नंबर सात पर यहाँ पर आएंगे राहुल बहल, जो कि आपको सिर्फ बैटिंग और विकेट कीपिंग के पॉइंट देंगे, काफी नीचे बैटिंग करते हैं, बारह नो बैटिंग, आठ नो बैटिंग, नो बैटिंग छह, उतना खास रिकॉर्ड इनका है नहीं। हर्षे रुल्ला, ये जो बॉलर है बहुत अच्छा बॉलर है, ये मतलब इनका मेन बॉलर है, अगर इसको ओवर मिलते हैं तो। आप इसके नाम देखो लास्ट के छह मैचेस में टोटल छह विकेट्स हैं, पांच मैच में इसने बॉलिंग कराई है, विकेट इसके नाम छह है, अच्छा बॉलर है ये। हरजीत सिंह की बात करूं तो लास्ट के छह मैच में यहाँ पर पांच ओवर डाले, विकेट इसके नाम दो हैं, बल्ले से अगर आप देखोगे छह और तीन, उतना खास रिकॉर्ड मेरे हिसाब से अभी के लिए नहीं है। स्मॉल लीग में तो बिल्कुल मत रखना, ग्रैंड लीग की रिस्की टीमों में आप रख सकते हो। जियाउद्दीन पहले मैच में बॉलिंग कराई है, उसके बाद में अगले पांच मैच में बिल्कुल भी बॉलिंग नहीं करवाई। लेकिन एक चीज आप थोड़ा सा ध्यान में रखना कि इनका लीग फेज का ना आखिरी मैचेस होने वाले हैं, तो हो सकता है कि जिन प्लेयर को अब तक मौका नहीं मिला उनको मौका मिल जाए। तो जो ग्रैंड लीग की आप कुछ बहुत ज्यादा रिस्की टीम बनाने का सोच रहे हो तो वहां पर रख सकते हो, वो भी कब, जब इनकी टीम पहले बॉलिंग करे, बाकी कोई मतलब नहीं बनता इनको रखने का।
मोहम्मद हमजा लास्ट के पांच में से पूरे दो दो ओवर डाल रहा है, टोटल इसके नाम पांच विकेट है, इंपॉर्टेंट बॉलर है इनका, बिल्कुल आपकी टीम में ये बॉलर भी होना चाहिए। बाकी अब देख लेते हैं इनके स्टार्टिंग डेथ ओवर कौन डालते हैं और इनके बेंच पर प्लेयर कौन कौन से हैं। तो ये बेंच पर प्लेयर हैं, उनके स्टेट्स यहाँ पर दिए हुए हैं। और स्टार्टिंग डेथ की अगर बात करूं तो स्टार्टिंग में आते हैं हमजा, हसेरुल्ला, यहाँ से एच सिंह, डेथ में यहाँ पर आते हैं एस सिंह, आर कुमार और उनके साथ में के सिंह आपको डेथ में दिख जाएंगे। तो ये इनके स्टार्टिंग डेथ बॉलर हैं। अब यहाँ पर देखो स्टेट्स हो चुके हैं सारे खत्म। तो सबसे पहले जरूरी काम क्या है, देखो स्टेट्स मैंने आपको समझा दिए, सारे प्लेयर के स्टेट्स भी दिखा दिए, लेकिन टेलीग्राम चैनल से जुड़ना जरूरी क्यों है? तो देखो जैसे ही इनका बैटिंग ऑर्डर आएगा ना, मैच से लगभग 35-40 मिनट पहले इनका बैटिंग ऑर्डर आ जाता है, तो उसको देखकर मैं जो भी न्यू प्लेयर्स खेलते हैं ना उनके स्टेट्स आपको दे देता हूँ टेलीग्राम चैनल पे। और दूसरी बात, जो भी मेरी ग्रैंड लीग्स की टीम रहती है वो भी टेलीग्राम चैनल पे आती है, तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना जरूरी है। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में भी आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है ना टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम की। डेमो टीम में मैंने यहाँ पर किस किस को पिक किया हुआ है अभी के लिए। तो देखो डेमो टीम में मैंने अभी के लिए रखा हुआ है, यहाँ से आप देख सकते हो प्रताप देओल को रखा है। इनके अलावा बैटिंग सेक्शन से विमल कंदूरी, उमर शाह को मैंने यहाँ पर रखा हुआ है। और बात करूं ऑलराउंडर सेक्शन की, गौरव शागवन, हितेश तड़ानी, लवप्रीत, यहाँ से एस कुमार और करण सिंह को मैंने रखा हुआ है। और बॉलिंग सेक्शन से वी सावंत, हसेरुल्ला और एम हमजा को मैंने अभी के लिए रखा हुआ है। कैप्टन की अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो वी कंदूरी, वॉइस कैप्टन मेरे यहाँ से हितेश तड़ानी है, लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम जो है वो आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है, तो जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लीजिए। ये वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।